आहार सुध्धी अगर आपकी होगी तो बिवार सुध्धी होगी इसलिए हमारी करवद्ध प्राथना सात्विक सुध्ध हो सके तो बिना लहसुन प्याज कर और घर के फ्री ठाकुर जी को प्रसाद लगा करके ही भोजन पाना चाहिए रामचरत मानसमंगो स्वामी जी कहते तो मैं ही निवेदित भोजन करही प्रभू प्रसाद पट भूसन थर नहीं भगवान को निवेदित करके जो प्रसाद देता है और पाता है उसका आहार सुद्ध हो जाता है महां भारत का जो प्रसाद प्रसाद देता है